हाई फ्रेंट्स भारत सोई चैनल पर एक बार सब फिर से आप सभी का स्वागत है फ्रेंट्स और भी आने वाली होली पर के लिए मैं सभी दस्तों को घेर सारे सोब कामना ही देता हूं देसा कि मैंने पीछले वीडियो में बताया था हुली से जितने में समद्धित रेसिपी मैं इस चैनल पर डालूँगा तो आज उसी कैटेग्व में मैं कठल का मज़ेदार सबजी लेकर आए फ्रेंट्स वैसे दर्सक जो लोग नौन भेज आग्या एशान और तो यहारे कठल के सब्जी को बनाने जा रहे है और चैनल का किसे छीनल यह बनाल यह चानल अ'd चीजे लिए हैं आख्ञा यहमारा एक किलो कठल है और बाकी मसाला में बता दे रहा हूं यह आप देख सकते हैं मैं यह कुछ लेसन का इस्तवाल कर रहा हूं और यह तक्रीबन 250 ग्राम प्याज को मैंने इस तरह से काट लिया है कि फ्रेंट भारत रस की चैनल जो है यह बिल्कुल healthy recipe के लिए हम लोग यह channel खो ले अपने दर्सकों के स्वास्त को धिहार में रख कर हैं एस लिए इस चैनल पर आपको non-bag recipes नहीं मिलेगे श्रफ दर्साखाहरी recipes आपको मिलीगी तो चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं मुझे कठल को अच्छे तरीके से बॉइल करने तो बॉइल में कुकर में करूगा और यह कुकर मैंने पानी चरहा दिया इसमें आप एक चमच हल्दी डालने फ्रेंट्स और यह हल्दी डालने पर फ्रेंट्स कठल में फैलर भ अब इसमें धक्कन लगा के फ्रेंट्स साथ से आच सीटी आने तक इसे बॉइल करूगा ताकि यह जब मैं खाऊंगा यह कठल भाईएगा बिल्कुल मुझ में घुल जाएगा गुल जाएगा तो बहुत ही सॉप हो जाएगा और खाना में यह रहती बहुत ही मैज़ेदार लगेगी चलिए हमार साथ वीडियो में एंट्री बने तो फ्रेंट्स जब तक मेरा कठल बॉयल हो रहा है आए हम लोग जो मेरे 250 का मैंने प्याज किया था उसे हम लोग मिक्सी जार में बारीक पीच लेते हैं बहुत ज्यादा बारीक नहीं करना है फ्रेंट्स मैं थोड़ इसे बिल्कुल बारीक भी कर सकते हैं यहीं इसी तरी की बनाूंगा अब जो फ्रेंट्स यह लहसन और अध्रक लिया है इसका भी मैं बारिक पेस्ट बनाओंगा फ्रेंट्स लेकिन इसके साथ मैं कुछ मसाला और इसमें आड़ करूंगा जैसे में चार चमची साबूत जी पेस्ट बनाना है से तो आप देख सकते हैं फ्रेंट्स ये लहसन अद्रक और काली में जो दीरे का मैंने बारीक पेस्ट बना लिया है अब फ्रेंट्स कठल को बॉयल होने देता है इसके बाद हमने प्रिस्टेपीर को मैं आग बढ़ेंगे चलिए बीडी मैंने तेक बलेगी आप देख सकते हैं फ्रेंट्स कठल में अच्छे तरीके से उबल चुका है मैं दिखा देरा अगो बर खोलके बिल्कुल सौफ्etzt हो चुका है फ्रेंट्स देख सकते हैं हाथ हाथ में दबाने से यह पूर जा रहा है तो आई हम लोग अगला प्रासस करते हैं अब इस क्ठ कुछ है मुझे फ्राइ करना है तो अब देख सकते हैं मैंने ये कड़ाई में सरसो थेल इन्हम पे चढ़ा दिया है और मेरा तेल गर्म भी हो चुका है अब मैं एक है करके इसमें कठल के टुक्ड़े को डाल दोंगा और सारे कठल के टुक्ड़े को पहल में फ्राइ कर तो आप देख सकते फ्रेंट्स मेरा ये कठथल अच्छ तरीके से फ्राइब हो गया है इसी तरह से मैं सारे कठथल को फ्रेंट्स फ्राइब कर लेता हूं उसके बाद इससे पी रहने लोग आगे बढ़ेंगे हमारे साथ वीडियो में बने रहे हैं अब देख सकते हैं मैं सारे कठथल को फ्राइब कर चुका हूं और अब जो फ्रेंट्स मेरा ये बचा हुआ है मैं इसी ओयल में पूरी रस्रीप को तैयार करूँगा मैं एकस्टा आइल का इस्तमाल नहीं करूँगा इसमें बचे हुए ओयल में मैं थोड़ी से हिंग डाल द दूप तेजपता दाले रहां और ये मैं इलाइची और लॉंग का इस्तमाल कर रहा हुए इसमें इसे भी डाल दे आप ओयल में और दो टुकड़ा ये मैं डाल ची निका ले रहा हुए ये स्वाद को इनहेंस करता है ये गरम मसालर की कैटेगरी में आता है इसे अच्छे तरीके से भालके से और आटि लुए और आप पकने दे और गरम में जब हैपकर फ्रॉएंची को सोटवा शिलका को तोड़र ले महीं तो आवाज करके फट सकता हूं अब इस वुएल में जो मैंने बारेक प्याज को मैंने थे साथस्माइब अस भी बिजर्य होने तक पकने दे दे और देख सकते है फ्रेंट्स मेरा प्याज ब्राउन होने वाला है इसमें जो मैंने फ्रेंट्स ये अध्रक और लहसन का पेस्ट मैंने बनाया था उसे भी मैं इसमें डाल दे जाओ अब इसमे एक चमच हल्दी मसाला डाल देता है उसमें एक बड़े चमच फ्रेंट्स में ये कास्मीरी लादमीच का इसक्माल कर रहा हुआ है इससे आपका जो सब्सक्राइब बहुत अच्छा आगए अब इस ते सारे मसाले को अच्छे तरीक देख से और आप देख सके फ्र जो कठल का फ्राइड किया हुआ था उसे मैं इसमें डाल दोगा आब इसको स्वादार उसार आप नमक मिला ला है अब मैं इसको सेंधा नमक कर रहा हूँ अब इस कठल को फ्रेंड्स मसाले के साथ अच्छे तरीके से मिला लें और आप देख सकते फ्रेंट्स मैंने एक मिनिट के लिए एक मिनिट तक मैं मसाले के साथ सारे अच्छे तरीके से भून चुका हूँ अब फ्रेंट्स ग्रेवी के लिए आप इसमें पानी मिलाएं फ्रेंट्स अब आशिक तामसर पानी मिलाएं आपको जिस यसाब से जिस कंस हैं तो अचना और दॉला और ये on mehr suaring चाहिए उसीसाफ से आप पाणी डाले और और इस अच्छ तरीके से crazy शाट मैंक से अधने सब्तलबि दौना डाला है अब देख सकते हैं यह कितना अच्छा टेक्स्चर दिख रहा हमारा अब मैं इसे बॉइल आने तक पकालूंगा ढखके तो फ्रेंट्स कठल के सब्जी में बॉइल आ गया है आए हम लोग देखते हैं वाओ बिल्कुल यह चिकन की तरह लग रहा है अब देख सकते हैं यह कितना मज़ेदार टेक्शर उभर कर आया है इस होली आप इस तरह की कठल के सब्जी बना कर आप खाएं और हमें कमेट बॉक्स में जरूर बताएं अब इसमें अब मैं इंधन को बंद कर दाता हूँ और धन्या पता से मैं इससे गार्णिस कर देता हूँ आप इसमें गरम मसाला विपर से डाल सकते हैं मैंने भी डाला है तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने इंधन को बंद कर दिया है और मेरा कढ़ाई में यह जो कठल का सब्जी है बिल्कुल चिकन कढ़ाई की तरह दिख रहे है फ्रेंड्स बिल्कुल टेक्ट्चर उसी तरह का रहा है मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था मैं आज कठल की सब्जी बिल्कुल चिकन कड़ाई की तरह चिकन की तरह बनाने जा रहा हूँ और मुझे अच्छी खुश्बू भी आ रहे फ्रेंस मैं एक पाउल में निकाल रहा हूं से आप देख सकते हैं यह कितना अच्छा लग रे लिए बहुत ही मज़िदार होने वाली है रेसिपी तो उमीद करता हूं फ्रेंड्स आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो हमारे महनत को एक सलाम एक सब्सक्राइब एक लाइक और शेर करके दीजिए फ्रेंड्स इस तरह की रेसिपी की ब आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स मिलता हूं इस तरक मज़ेदार रेसिपी में किसी अगले वीडियो में तब तक के लिए सभी फ्रेंड्स को हैपी होली धन्यवाद जय है